किसका भाई? अपन को फोकट की रिश्तेदारी पसंद नहीं।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बॉलीवुड के एक ऐसे अभिनेता के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसकी पूरा फ़िल्म करियर विवादों से भरा रहा। इस अभिनेता पर किसी छोटे मोटे डॉन से ज़्यादा केस होंगे। फिल्मी दुनिया का ये अभिनेता रियल लाइफ का विलेन है, लेकिन आज भी बेखौफ है। इसे न कानून का डर है, न इंडस्ट्री के किसी actor का।
सर रिसेंटली अध्ययन ने कमेंट किया था कि आपने उनको वार्न किया था।
कौन है वो? किसकी बात कर रहे हो? उसको लेके आओ रे दूर
इस actor पर मारपीट, धमकी, रेप और आत्महत्या के लिए उकसाने जैसे कई गंभीर आरोप हैं। लेकिन इसे जेल होना तो दूर, ये आज भी शान से फ़िल्मों में काम करते हुए नज़र आ जाता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं फ़िल्म अभिनेता Aditya Pancholi की। दोस्तों, Aditya Pancholi bollywood इंडस्ट्री का एक ऐसा जाना माना नाम है जो फ़िल्मों से ज़्यादा अपने विवादों को लेकर चर्चाओं में बना रहता है।
ए, बाद में आ। तुम लोग मत आना लफड़ा हो जाएगा। इसको अंदर।
वो न सिर्फ़ फ़िल्मों में बल्कि टीवी की दुनिया का भी जाना पहचाना चेहरा है। आदित्य ने वैसे तो अपने फिल्मी करियर में खूब लोकप्रियता हासिल की, लेकिन उनका नाम फ़िल्मों में काम से ज़्यादा विवादों के कारण चर्चा में रहा है। आदित्य का विवादों से पुराना नाता रहा है, उनका पूरा फिल्मी करियर विवादों से भरा रहा है। उन पर रेप, मारपीट जैसे गंभीर आरोप भी लग चुके हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको आदित्य के जीवन से जुड़े उन सारे विवादों के बारे में बताने वाले हैं, जिनका ज़िक्र अभी हमने आपके लिए किया है। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। दोस्तों, Aditya Pancholi का फिल्मी सफ़र शुरू होता है 80 के दशक में। फ़िल्मों में आने से पहले आदित्य ने टीवी में काम करना शुरू कर दिया था। 80 के दशक में आदित्य ने शुरुआत में डीडी के कुछ सीरियल्स में काम किया था। Aditya Pancholi 1988 में पहली बार बड़े पर्दे पर नज़र आई। फ़िल्म थी दयावान। हालाँकि लीड सितारे फिरोज खान, विनोद खन्ना और माधुरी दीक्षित थे, लेकिन आदित्य के काम को भी इस फ़िल्म में सराहा गया था। इसके कुछ सालों बाद Aditya Pancholi कब तक चुप रहूँगी नाम की फ़िल्म में बतौर हीरो नज़र आई, लेकिन लीड रोल में आदित्य का करियर चल नहीं पाया। जब लीड रोल मिलना बंद हो गए तो आदित्य ने सपोर्टिंग रोल करना शुरू किए। नब्बे के दशक के बाद शाहरुख खान के साथ उनकी फ़िल्म यस बॉस को दर्शकों ने खूब पसंद किया, जो 1997 में रिलीज़ हुई थी। इसके बाद आदित्य ने कई फ़िल्मों में सपोर्टिंग रोल्स किए, जिसमें हमेशा देवता, जंजीर, हफ़्ता वसूली, बेनाम, बाघी, जंग, आँखें, जानी दुश्मन और मुसाफिर जैसी फ़िल्में शामिल हैं। एक तरफ़ आदित्य फ़िल्मों में काम कर रहे थे तो वहीं दूसरी ओर किसी न किसी विवाद की वजह से अक्सर मीडिया की लाइमलाइट में बने रहे। उन पर रेप जैसे गंभीर आरोप हैं, लेकिन उनकी शादी की कहानी भी कम फिल्मी नहीं है। उस वक्त के सफल अभिनेत्रियों में से एक जरीना वहाब फ़िल्म कलंक का टीका में काम कर रही थी। इसी फ़िल्म में Aditya Pancholi भी काम कर रहे थे। फ़िल्म के दौरान दोनों की करीबी काफ़ी बढ़ गई थी। फ़िल्म शुरू हुए 20 दिन ही हुए थे और आदित्य और जरीना ने शादी करने की तैयारी कर ली, जबकि आदित्य उम्र में जरीना से पाँच साल छोटे हैं। फिल्मी सेट के 20 दिन के प्यार में आदित्य और जरीना ने शादी कर ली। दोनों आज तक साथ में है, लेकिन सभी को पता है कि आदित्य और उनकी बीवी में बनती नहीं है। इसका कारण आदित्य की वो हरकतें हैं जिन्हें हर कोई जानता है।
शादीशुदा होते हुए भी आदित्य के कई अभिनेत्रियों के साथ अफेयर रहे हैं। शादी के बाद आदित्य पूजा बेदी के साथ लिव इन में रहे तो वहीं वो कंगना रनौत के साथ भी लिव इन में रहे हैं। दो दो बार आदित्य पर रेप का आरोप लग चुका है। यही कारण है कि जरीना की उनसे बनती नहीं है। लेकिन अपने बच्चों की खातिर जरीना ने आदित्य से तलाक नहीं लिया। Aditya Pancholi और जरीना वहाब के दो बच्चे सूरज पंचोली और सना पंचोली हैं। सूरज पंचोली बॉलीवुड में हीरो फ़िल्म से डेब्यू कर चुके हैं। सूरज पंचोली पर खुद actress जिया खान को प्रताड़ित करने और आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप हैं। दोस्तों, आदित्य ने अपनी फिल्मी करियर में ज़्यादातर फ़िल्मों में नेगेटिव रोल या फिर विलेन के किरदार निभाए। उनकी बदौलत उन्हें खूब पॉपुलैरिटी और अवार्ड तक मिले। पर क्या पता था कि वो असली जीवन में भी विलेन की तरह ही है। अपने पूरे करियर में Aditya Pancholi किसी न किसी विवाद में फंसे रहे हैं। अगर ये कहा जाए कि आदित्य और विवादों का चोली दामन का साथ रहा है तो गलत नहीं होगा। आदित्य पर दो बार रेप का आरोप लगा तो वहीं कंगना रनौत ने भी Aditya Pancholi पर संगीन आरोप लगाए थे। कंगना के करियर के शुरुआती दिनों में Aditya Pancholi उनके मेंटोर थे। दोनों के बीच काफ़ी झगड़े भी हुए। कंगना रनौत ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो पति पत्नी की तरह रिलेशनशिप में थे। दोनों अपने लिए यारी रोड पर एक घर भी प्लान कर रहे थे। वो एक दोस्त के घर में तीन साल तक साथ भी रहे। जिस वक्त कंगना और आदित्य रिलेशनशिप में थे, उस वक्त आदित्य शादीशुदा थे और दो बच्चों के बाप भी। लेकिन उन्होंने कंगना को खुलेआम डेट किया, पर कुछ साल बाद ही आदित्य और कंगना का ब्रेकअप हो गया था। बाद में कंगना ने आदित्य के खिलाफ गंभीर आरोप लगाए। 2017 में कंगना ने Aditya Pancholi के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें उन्होंने actor पर मारपीट और शारीरिक शोषण का आरोप लगाया था।
सोचा अब मैं क्या करूँ? मैंने कहा तो फिर मैं पुलिस के पास जाऊँगी because मेरे पास और कोई चारा नहीं है।
खैर, बाद में जैसे तैसे आदित्य और कंगना का यह विवाद सुलझा, लेकिन आदित्य के बुरे दिन तब शुरू हो गए जब उन पर actress पूजा बेदी की नौकरानी ने रेप का आरोप लगाया। यह तब की बात है जब Aditya Pancholi पूजा बेदी को डेट कर रहे थे। रेप के आरोप के बाद Aditya Pancholi का फिल्मी करियर लगभग चौपट ही हो गया। उनका करियर थम सा गया। रेप के आरोपों के कारण पूजा बेदी और Aditya Pancholi का रिश्ता भी टूट गया। आदित्य पर दूसरी बार रेप का आरोप एक actress ने लगाया था। इस actress ने आरोप लगाया कि Aditya Pancholi ने नशे की हालत में उसके साथ रेप किया था और बाद में ब्लैकमेल किया। यह घटना 2004-2006 की है। actress ने एक स्टेटमेंट में कहा था कि 2004 में वो आदित्य के साथ एक पार्टी में गई थी। वहाँ पर ड्रिंक पीने के बाद उन पर बेहोशी छाने लगी। actress को शक हुआ कि शायद आदित्य ने उनकी ड्रिंक में कुछ मिला दिया था। पार्टी के बाद Aditya Pancholi ने actress को घर ड्रॉप करने का ऑफ़र किया और वो उनके साथ चली गई। actress ने बताया कि यारी रोड पर कहीं आदित्य ने अपनी कार रोक ली और उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी। इतना ही नहीं, साल 2011 में Aditya Pancholi पर फ़्लाइट में फ़्लाइट क्रू के साथ मारपीट के आरोप भी लग चुके हैं। आदित्य की फ़्लाइट में क्रू मेंबर और को पायलट से लड़ाई हो गई थी। मामला खराब मौसम की अनाउंसमेंट का था। आदित्य ने क्रू मेंबर को धक्का मार दिया था। बाकी क्रू मेंबर्स ने भी उन्हें समझाने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन Aditya Pancholi उलझ गए थे। Aditya Pancholi 2015 में पब में मारपीट के मामले में भी बुरी तरह फंसे थे। Aditya Pancholi पब में डीजे से इसलिए लड़ पड़े थे कि उनका फेवरेट गाना क्यों नहीं बजा। गुस्से में उन्होंने फ़ोन से गार्ड को मार दिया था। उन्हें इस मामले में गिरफ़्तार भी किया गया था। जनवरी 2013 में आदित्य का कथित तौर पर अपने पड़ोसी के साथ एक झगड़ा हो गया था और लड़ाई एक सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी। हालाँकि पुलिस ने actor को छोड़ दिया था। बाद में पंचोली ने उसी पड़ोसी को कार पार्किंग के मुद्दे को लेकर धमकी दी, जिसके बाद पुलिस ने actor के खिलाफ मामला दर्ज किया था। अपने बॉलीवुड डेब्यू से ठीक पहले आदित्य के बेटे सूरज पंचोली पर दिवंगत अभिनेत्री जिया खान को आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगा था। बता दें कि सूरज और जिया खान डेट कर रहे थे। उस समय Aditya Pancholi से मीडिया रिपोर्ट्स ने सवाल किए तो इस पर आदित्य ने गुस्सा कर एक महिला पत्रकार के साथ बदसलूकी करते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया था। इस दौरान उस महिला पत्रकार को चोटें भी आई थीं। दोस्तों, इतना ही नहीं, Aditya Pancholi केवल मारपीट करने और बदसलूकी के लिए ही नहीं पहचाने जाते, बल्कि वो अंडरवर्ल्ड के नाम का सहारा लेकर अभिनेत्रियों को धमकाने के चलते भी एक समय में विवादों में आ गए थे। Aditya Pancholi फ़िल्म त्रिमूर्ति को लेकर विवादों में घिर गए थे। इस मामले में अनिल कपूर ने पुलिस में शिकायत की थी कि उन्हें अंडरवर्ल्ड से इस बात की धमकी मिल रही है कि वो त्रिमूर्ति फ़िल्म छोड़ दें। जब पुलिस ने इन कॉल डिटेल्स को खंगाला तो पता चला कि ये धमकियाँ कोई और नहीं बल्कि Aditya Pancholi दे रहे थे। Aditya Pancholi की तरह ही उनके बेटे सूरज पंचोली का करियर भी विवादों से भरा रहा है। सूरज अपने डेब्यू से पहले ही काफ़ी बदनाम हो चुका था, लिहाजा उसकी पहली ही फ़िल्म फ्लॉप हो गई। वो उसका करियर चौपट हो गया। सूरज पर actress जिया खान को प्रताड़ित करने और आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप हैं। साल 2013 में actress जिया खान ने अपने घर में फांसी लगाकर जान दे दी थी। बताया जाता है कि उस वक्त सूरज जिया के साथ रिलेशनशिप में थे। इस मामले में सामने आया था कि जिया डिप्रेशन में थी। जिया के परिवार ने सूरज पर मारपीट करने, प्रताड़ित करने और आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप लगाए थे।
कि वो इस रिश्ते से खुश नहीं थे। मैंने जिया के जॉ पर एक ब्रूस देखा था।
इस मामले में सूरज एक महीना जेल में भी काट कर आए हैं। इस केस के 10 साल बीत जाने के बाद भी आज भी सूरज सलाखों के पीछे नहीं पहुँच पाए हैं। जिया खान सुसाइड केस की जाँच फ़िलहाल सीबीआई कर रही है। तो दोस्तों, सूरज अपने पिता की तरह ही शुरू से विवादों में रहा है, लेकिन इतने विवादों के बाद भी Aditya Pancholi ने अपने करियर में जमकर पैसा भी कमाया है। अगर आदित्य की नेटवर्थ की बात करें तो आदित्य करीब 30 करोड़ रुपए की संपत्ति के मालिक हैं। आदित्य ने कई बिज़नेस में पैसा लगा रखा है, जिससे कि उन्हें हर महीने अच्छी खासी कमाई होती है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।